हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं बालमुकुंद मौर्य और आप देख रहे हैं gyanXp. तो फ्रेंड्स, आज से हम नवंबर और दिसंबर में होने वाले ट्रिपल सी एग्जाम के लिए ऑनलाइन टेस्ट स्टार्ट कर रहे हैं और इसका टाइमिंग होगा शाम को आठ बजे। तो डेली शाम को आठ बजे हमारे साथ इस ऑनलाइन टेस्ट में जुड़ सकते हैं और आप अपने ट्रिपल सी एग्जाम की प्रैक्टिस कर सकते हैं। और प्रैक्टिस करने के लिए आप हमारी वेबसाइट gyanxp dot com पे विजिट कर सकते हैं। यहाँ पे भी आपको ट्रिपल सी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के मॉक टेस्ट मिलेंगे। तो जब भी आपके पास टाइम होता है आप यहाँ पे रेगुलर बेसिस पे विजिट करते रहिए और यहाँ से प्रैक्टिस करते रहिए। और इसके साथ साथ अगर आप ट्रिपल सी एग्जाम के लिए सिलेबस कंप्लीट करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके triple C new syllabus complete course नाम की एक प्लेलिस्ट है जिसे आप फॉलो कर सकते हैं। और हाल ही में मैंने चैप्टर वाइज क्वेश्चंस की एक सीरीज कंप्लीट की थी, तो ये सभी इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट के लिंक्स आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, तो आप चाहें तो यहाँ से भी इन सभी प्लेलिस्ट को देख सकते हैं। ओके, तो I hope आप सब रेडी होंगे। तो देखते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन और इन सभी क्वेश्चंस के राइट आंसर क्या है कमेंट बॉक्स में कमेंट करते रहिएगा। और इस सीरीज के सभी क्वेश्चन सितंबर और अक्टूबर ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे गए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम डिस्कस करने वाले हैं। तो ये सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि आने वाले ट्रिपल सी एग्जाम में आपको काफ़ी हेल्प कर सकते हैं। तो आज का सबसे पहला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस राइटर में टेबल कॉलम का आकार बढ़ाने के लिए किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग करते हैं? जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो इसको हम प्रैक्टिकल के साथ देखते हैं क्योंकि यहाँ से कई सारे क्वेश्चंस ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि लिब्रे ऑफिस राइटर में टेबल इंसर्ट करने की शॉर्टकट की गया है, तो ये होता है कंट्रोल प्लस एफ ट्वेल्व। यहाँ पे आप मेन्यू सेक्शन में देख सकते हैं टेबल नाम का एक मेन्यू दिया गया है। यहाँ पे इंसर्ट टेबल के लिए शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस एफ ट्वेल्व। यहाँ पे अगर आप क्लिक करते हैं तो एक डायलॉग बॉक्स आएगा और इसमें से आप नंबर ऑफ रो और कॉलम सेलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ से भी एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि डिफॉल्ट रूप से कितने और कॉलम और रो होते हैं। अगर आप टेबल इंसर्ट करते हैं तो यहाँ पे देखिए डिफॉल्ट रूप से दो कॉलम और दो रो रहते हैं। आप इसको अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से चेंज कर सकते हैं। तो जैसे हम यहाँ पे फोर बाई फोर की एक टेबल इंसर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे हम टाइप करेंगे फोर रो फोर कॉलम और इंसर्ट कर देंगे। अब अगर आप किसी कॉलम के साइज को बढ़ाना चाहते हैं तो इसकी शॉर्टकट की होती है shift plus alt plus left arrow. इस तरह से आप किसी भी टेबल के कॉलम को बढ़ा सकते हैं और उसके लिए शॉर्टकट की यूज करेंगे shift plus alt plus left arrow. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर I hope समझ में आ चुका होगा। इस क्वेश्चन का right answer option B alt plus shift plus left arrow का इस्तेमाल करते हैं टेबल के कॉलम के आकार को बढ़ाने के लिए। और अगला क्वेश्चन है, अमेजन किससे संबंधित है? मींस अमेजॉन किससे संबंधित है ये बताना है। जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। C to C, C to B, B to C या फिर बी टू बी। और इन सभी के फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। सी टू सी का फुल फॉर्म होता है कंज्यूमर टू कंज्यूमर या फिर कस्टमर टू कस्टमर भी इसको बोला जाता है। और सी टू बी का मतलब है कंज्यूमर टू बिजनेस और बी टू सी का फुल फॉर्म होता है बिजनेस टू कंज्यूमर और बी टू बी का फुल फॉर्म होता है बिजनेस टू बिजनेस।
तो अगर हम इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करें तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option C, business to consumer, क्योंकि डायरेक्ट क्या होता है, जो अमेजॉन है वो एक ऑनलाइन ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है जहां पे जो बिजनेसमैन होते हैं अपने प्रोडक्ट्स को डायरेक्ट कस्टमर्स को सेल करते हैं। तो इसका मतलब होता है यहाँ पे बिजनेस टू कस्टमर। और अगला क्वेश्चन है, किसी दस्तावेज में एंड नोट कहाँ दिखाई देता है? पेज की शुरुआत में, पेज के अंत में, दस्तावेज की शुरुआत में या फिर दस्तावेज के अंत में। अब यहाँ पे कई लोग एंड नोट और फुट नोट को लेके कंफ्यूज रहते हैं, तो इसको भी हम देख लेते हैं एंड नोट और फुट नोट होता क्या है। तो यहाँ पे जैसे हमारे पास लिब्रे ऑफिस राइटर ओपन है, यहाँ पे एक, एक और पेज ऐड कर देते हैं, कंट्रोल इंटर प्रेस करेंगे, एक नया पेज ऐड हो जाएगा। तो इंसर्ट मेन्यू के अंदर आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको एंड नोट और फुट नोट का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं फुट नोट ऐड करना है तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। जब आप फुट नोट ऐड करते हैं तो ये हर एक पेज के लास्ट में आप ऐड करते हैं। तो जो फुट नोट होता है वो बेसिकली हर एक पेज के लास्ट में ऐड होता है। तो ये हमारा पेज नंबर वन था। अगर इसी तरह से हम पेज नंबर टू पे जाते हैं और यहाँ पे फुट नोट ऐड करते हैं तो ये पेज नंबर टू के लास्ट में एक फुट नोट ऐड कर देगा। तो ये होता है फुट नोट। और अगर हम एंड नोट की बात करें, अभी देखिए हमारे डॉक्यूमेंट में सिर्फ दो पेजेस हैं। जैसे हम यहाँ पे एक एंड नोट ऐड करेंगे तो एक अलग से हमारे पास पेज ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पे हम एक एंड नोट ऐड करते हैं, इंसर्ट मेन्यू में जाएंगे और यहाँ पे देखिए एंड नोट ऐड करने का ऑप्शन है, यहाँ पे जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे एक और पेज ऐड हो गया। तो ये डॉक्यूमेंट के लास्ट में जो पेज इंसर्ट होता है वो होता है एंड नोट। अगर आप एंड नोट कहीं पे इंसर्ट करते हैं किसी डॉक्यूमेंट में तो सबसे लास्ट में एक नया पेज ऐड कर दिया जाएगा जिसमें आप अपने डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कुछ नोट्स डाल सकते हैं। तो ये होता है एंड नोट। और फुट नोट की बात करें तो एक हर एक पेज के लास्ट में एक सेक्शन ऐड किया जाता है जिसको बोलते हैं फुट नोट। तो आई होप क्लियर हो गया होगा किस तरह से हम फुट नोट या एंड नोट ऐड करते हैं, उसका क्या काम होता है। तो अगर हम इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करें तो यहाँ पे एंड नोट की बात की गई थी, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दस्तावेज के अंत में एंड नोट को ऐड किया जाता है। और अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस राइटर में डिफॉल्ट व्यू कौन सा है? जल्दी से बताइए, लिब्रे ऑफिस राइटर में डिफॉल्ट व्यू कौन सा है? Web view, page view, normal view या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए अगर हम यहाँ पे लिब्रे ऑफिस राइटर ओपन करते हैं तो आपको जाना है व्यू मेन्यू के अंदर। यहाँ पे देखिए नॉर्मल व्यू डिफॉल्ट रूप से सेलेक्ट होता है, आप चाहें तो वेब व्यू भी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, नॉर्मल व्यू। और अगला क्वेश्चन है, क्रोम ब्राउजर में जूम की शॉर्टकट कुंजी क्या है? ये सभी ऐसे क्वेश्चंस हैं जो कि अक्टूबर और सितंबर ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। इस सीरीज में हम जितने भी आगे क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे सभी ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो कि सितंबर और अक्टूबर के ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो ये सीरीज काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसके साथ साथ आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके एक एक हज़ार क्वेश्चन का मैंने वीडियो अपलोड किया था, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है और आप नवंबर में ट्रिपल सी एग्जाम देने जा रहे हैं, आपके पास टाइम नहीं है, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को एक बार जरूर देखिए। आपको ट्रिपल सी एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी, क्योंकि इस वीडियो का फीडबैक काफ़ी दिनों से बहुत अच्छा जा रहा है। मैक्सिमम क्वेश्चन जो होते हैं ट्रिपल सी एग्जाम के आपको इसी एक वीडियो से मिल जाएंगे। तो इसको भी थोड़ा सा प्रैक्टिकल के साथ देखते हैं, क्योंकि यहाँ से भी कई सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो अगर आप क्रोम ब्राउजर को ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपको राइट हैंड साइड में थ्री डॉट का एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। आप देखिए यहाँ पे कई सारी शॉर्टकट कीज हैं जिनको ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा जाता है। जैसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है न्यू टैब की शॉर्टकट की क्या है, तो अगर आप न्यू टैब ओपन करना चाहते हैं तो कंट्रोल प्लस टी होता है, और न्यू विंडो अगर आप ओपन करना चाहते हैं तो कंट्रोल प्लस एन होता है। और यहाँ पे एक और ऑप्शन दिया गया न्यू इनकॉग्निटो मोड या इनकॉग्निटो विंडो अगर आप ओपन करना चाहते हैं तो इसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस प्लस एन। ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो इनकॉग्निटो मोड को हम प्राइवेट मोड भी कहते हैं। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आप देखिए एक ब्लैक स्क्रीन में अलग से विंडो ओपन हो जाता है। और इनकॉग्निटो मोड बेसिकली इसका यूज क्या है, अगर आप कहीं पे सर्च करते हैं या कुछ भी ब्राउजिंग करते हैं तो ये इस मोड में आपकी हिस्ट्री को स्टोर नहीं करता है। तो ये एक प्राइवेट मोड होता है जहाँ पे आपकी हिस्ट्री स्टोर नहीं की जाती है। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आप जो भी इंटरनेट पे सर्च कर रहे हैं या ब्राउज कर रहे हैं, आप चाहते हैं कि आपकी जो हिस्ट्री है वो ब्राउजर में स्टोर ना हो, तो आप इस मोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी कई सारे क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं। और भी यहाँ से कई सारे शॉर्टकट कीज के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जैसे डाउनलोड विंडो ओपन करने की शॉर्टकट की क्या है, तो कंट्रोल प्लस जे होता है। तो अगर आप यहाँ पे जूम करना चाहते हैं तो कंट्रोल प्लस यूज करेंगे, और जूम आउट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको कंट्रोल माइनस यूज करना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जूम आउट हो रहा है, और जूम इन के लिए हम यहाँ पे कंट्रोल प्लस यूज करेंगे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B, control plus plus. Means अगर आप क्रोम ब्राउजर में जूम करना चाहते हैं तो इसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस प्लस। तो अब आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। और अगला क्वेश्चन है ईमेल लिखने के लिए किस विकल्प का उपयोग करते हैं, कंपोज, एडिट, राइट या फिर सेंड। जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कंपोज ऑप्शन का इस्तेमाल करते हैं। जब आप किसी को मेल सेंड करना चाहते हैं तो आप कंपोज ऑप्शन पे क्लिक करके अपना मेल टाइप करते हैं, उसके बाद उसे आप सेंड करते हैं। और अगला क्वेश्चन है टाइटल बार के नीचे कौन सा बार स्थित होता है, जल्दी से बताइए, status bar, task bar, menu bar या फिर इनमें से कोई नहीं। और इसी तरह के क्वेश्चन के साथ प्रैक्टिस करने के लिए आप हमारी वेबसाइट gyanxp डॉट कॉम पे विजिट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको triple C study material, model paper, mock test, video lecture सारी चीज़ें इस वेबसाइट पे अपलोडेड हैं। तो आप यहाँ से भी अपने ट्रिपल सी एग्जाम की पूरी तैयारी कर सकते हैं।
ओके, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मेन्यू बार होता है। जो टाइटल बार होता है उसके जस्ट नीचे होता है मेन्यू बार। अब ये टाइटल बार होता क्या है इसको भी आप एक बार देख लीजिए। जैसे हमने यहाँ पे राइटर ओपन कर दिया है तो सबसे ऊपर देखिए जहाँ पे फाइल नेम दिखता है, तो यहाँ से भी एक क्वेश्चन बनता है कि फाइल नेम किस बार पे दिखाई पड़ता है, तो ये टाइटल बार पे दिखाई पड़ता है। अगर आप लिब्रे ऑफिस राइटर ओपन करते हैं तो इसका डिफॉल्ट जो फाइल नेम होता है होता है अनटाइटल्ड वन। तो यहाँ से भी कई सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं। और टाइटल बार के जस्ट नीचे जो बार होता है उसको बोलते हैं मेन्यू बार, जिसमें एडिट, विंडो या फिर view, insert, format, styles, table, format, tools, ये सारे ऑप्शंस होते हैं जिसको बोलते हैं मेन्यू बार। और अगर हम राइटर की बात करें तो इसमें टोटल 11 मेन्यूज होते हैं। इसी तरह से कैल्क में भी टोटल 11 मेन्यूज होते हैं। और अगर हम इंप्रेस की बात करें तो इसमें टोटल 10 मेन्यू होते हैं। इससे रिलेटेड भी क्वेश्चंस ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो याद रखिएगा राइटर और कैल्क में 11 मेन्यूज होते हैं, जबकि इंप्रेस में टोटल 10 मेन्यू होते हैं। ओके, तो आई होप समझ में आ चुका होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है, ऑप्शन सी मेन्यू बार। तो अगला क्वेश्चन है, इंटरनेट शिष्टाचार का अर्थ है इंटरनेट पर संचार, इंटरनेट पर कार्य करना, इंटरनेट पर अच्छा व्यवहार या फिर उपरोक्त सभी। तो इंटरनेट पे शिष्टाचार को बोलते हैं नेटिक्वेट और इसका मतलब होता है इंटरनेट पर अच्छा व्यवहार। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इंटरनेट पर अच्छा व्यवहार। और अगला क्वेश्चन है, ओटीपी सुरक्षा का एक अतिरिक्त उपाय है। तो अब देखिए यहाँ पे ट्रिपल सी एग्जाम में ट्रू फॉल्स को लेके कई सारे लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछते हैं, सर ट्रू फॉल्स के कितने क्वेश्चंस आते हैं। तो ट्रिपल सी एग्जाम में पिछले कुछ महीनों से फिक्स नहीं होता है कितने ट्रू फॉल्स के क्वेश्चंस आएंगे। हालांकि इनकी जो संख्या होती है बहुत ही कम होती है, कई बार 10-15 क्वेश्चन ही ट्रू फॉल्स से पूछे जाते हैं, कई बार 20 से 25 क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं। तो पहले क्या होता था कि 50 एमसीक्यूज आते थे और 50 ट्रू फॉल्स के क्वेश्चंस आते थे, लेकिन प्रेजेंट टाइम में पिछले कुछ महीनों से जब से ट्रिपल सी का नया सिलेबस रिवाइज हुआ है और ट्रिपल सी का नया सिलेबस लागू किया गया था अगस्त 2019 में, तब से ये कंटिन्यू सिलेबस सेम चल रहा है और आगे आने वाले कई सालों तक सेम टू सेम यही सिलेबस चलता रहेगा, क्योंकि जब भी ट्रिपल सी का सिलेबस रिवाइज होता है कम से कम 5 से 6 साल सेम सिलेबस चलता है। और इस न्यू सिलेबस की सीरीज को मैंने बहुत पहले ही कंप्लीट कर दिया, जो कि आपको हमारे चैनल पे triple C new syllabus complete course नाम की एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी। यहाँ पे आपको पूरा ट्रिपल सी का कंप्लीट सिलेबस मिलेगा। तो अगर आप सिलेबस कंप्लीट करना चाहते हैं तो आप इस प्लेलिस्ट को फॉलो कर सकते हैं। और ट्रिपल सी एग्जाम में किसी भी प्रकार की कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, तो ये कुछ जरूरी बातें हैं जिसको आप ट्रिपल सी एग्जाम से पहले जरूर जान लीजिए। तो अगर हम इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करें तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ओटीपी सुरक्षा का एक अतिरिक्त उपाय है। और अगला क्वेश्चन है, फाइल एक्सटेंशन बदलने से उसे ढूंढने या खोजने में मुश्किल हो जाती है।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा फॉल्स। अगर आप किसी फाइल का एक्सटेंशन चेंज कर देते हैं तो उसे सर्च करने में कोई भी प्रॉब्लम या मुश्किल नहीं होती है, क्योंकि जब भी हम फाइल सर्च करते हैं तो फाइल नेम से सर्च करते हैं। तो अगला क्वेश्चन है जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से बहुत सारे और भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है मुद्रा योजना में उपलब्ध अधिकतम ऋण क्या है? दो लाख, पांच लाख, दस लाख या फिर पंद्रह लाख। अब यहां से एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसको कब जारी किया गया, मींस मुद्रा योजना को कब लॉन्च किया गया था। तो मुद्रा योजना का पूरा नाम होता है पीएमएमवाई, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। इसको 2015 में जारी किया गया था। अब यहाँ पे जो मुद्रा योजना होती है उसमें तीन कैटेगरी होती है। एक होती है शिशु, याद रखिएगा यहाँ से कई सारे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। दूसरा होता है किशोर, एक और कैटेगरी होती है जिसको बोलते हैं तरुण। अब इन तीनों कैटेगरीज में कितना लोन मिलता है इसके बारे में भी पूछा जाता है। तो शिशु कैटेगरी में पचास हजार तक का लोन मिलता है, और अगर हम किशोर कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पे पचास हजार से लेके पाँच लाख तक का लोन मिलता है, पाँच लाख तक लोन मिलता है। और अगर हम तरुण कैटेगरी की बात करें तो ये पाँच लाख से दस लाख तक की रेंज होती है। तो यहाँ पे रेंज भी आप याद रखिए किस कैटेगरी में कितना लोन मिलता है। तो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना को तीन अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, शिशु, किशोर और तरुण। और यहाँ पे इनकी जो लोन की रेंज है या सीमा है वो भी अलग-अलग होती है। शिशु में पचास हज़ार तक का लोन मिलता है, किशोर में पचास हज़ार से पाँच लाख तक का लोन मिलता है, जबकि तरुण में पाँच लाख से दस लाख तक का लोन मिलता है। तो I hope समझ में आ चुका होगा इसकी मैक्सिमम रेंज क्या होती है, दस लाख। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दस लाख रुपए तक का लोन मिलता है मुद्रा योजना के अंतर्गत। और ये सभी क्वेश्चन ट्रिपल सी एग्जाम में कई कई बार पूछे जा चुके हैं क्योंकि ये सभी आपके सिलेबस में दिए गए हैं। और अगला क्वेश्चन है, बिटकॉइन एक क्रिप्टो करेंसी है, इसे जनवरी 2009 में जारी किया गया था। बिटकॉइन किसके द्वारा जारी किया गया? Bill Gates, Satoshi Nakamoto, Charles Babbage, IBM. जल्दी से बताइए, यहां से भी कई सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं, जैसे बिटकॉइन क्रिप्टो करेंसी को कब जारी किया गया, तो इसको 2009 में जारी किया गया है। यहां से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, जनवरी 2009 में क्रिप्टो करेंसी बिटकॉइन को लॉन्च किया गया था। अगर हम इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करें तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सतोशी नाकामोटो ने बिटकॉइन को जारी किया था, जो कि एक क्रिप्टो करेंसी है। और अगला क्वेश्चन है, भारत में इंटरनेट के माध्यम से लेन देन कब शुरू हुआ? 1990, 1995, 1996 या फिर 1998।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 1996 में भारत में इंटरनेट बैंकिंग की शुरुआत हुई। अब यहां से भी क्वेश्चन बन सकता है कि इंटरनेट बैंकिंग की शुरुआत किस बैंक ने की। तो यहाँ पे अगला क्वेश्चन इसी पे बेस्ड है, भारत में इंटरनेट बैंकिंग शुरू करने वाला पहला बैंक कौन सा था? HDFC, ICICI, SBI या फिर आरबीआई। और इसके साथ साथ आप हमारे चैनल पे प्रीवियस जितने भी ऑनलाइन टेस्ट के वीडियोस अपलोडेड हैं आप उनको भी फॉलो करते रहिए। इसी तरह से आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में यहाँ पे क्वेश्चंस मिलेंगे और सभी क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं। उनमें से बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो सेम टू सेम आपको ट्रिपल सी एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपकी आईसीआईसीआई बैंक ने सबसे पहले इंडिया में इंटरनेट बैंकिंग की शुरुआत की। और अगला क्वेश्चन है, लिब्रेऑफिस कैल्क में सेल इंसर्ट विकल्प किस मेन्यू में होता है? इंसर्ट, सीट, फॉर्मेट या फिर एडिट। तो इसको भी आप एक बार प्रैक्टिकल के साथ देखिए। यहाँ पे हम कैल्क ओपन कर लेंगे। कैल्क क्या है? एक स्प्रेडशीट है और यहाँ पे देखिए सीट नाम से एक टैब दिया गया है। कई लोग इस क्वेश्चन को देखने के बाद कंफ्यूज होंगे और इंसर्ट मेन्यू सेलेक्ट करेंगे, जबकि यहाँ पे देखिए सीट मेन्यू एक दिया गया है, इसमें से आपको सेल इंसर्ट करने का ऑप्शन मिलता है। इसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस प्लस। तो अगर आप लिब्रेऑफिस कैल्क में सेल इंसर्ट करना चाहते हैं तो इसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस प्लस और ये ऑप्शन दिया जाता है सीट मेन्यू के अंदर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सीट मेन्यू। और अगला क्वेश्चन है, फार्मूला बार लिब्रेऑफिस राइटर में उपलब्ध है। जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ट्रू या फॉल्स? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ट्रू। अब ये फॉर्मूला बार कहाँ होता है इस बारे में भी क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं ट्रिपल सी एग्जाम में, जैसे कि लिब्रेऑफिस राइटर में फॉर्मूला बार इनेबल करने की शॉर्टकट की क्या है, तो इसकी शॉर्टकट की होती है F2। जैसे आप F2 press करते हैं, आप देखिए यहाँ पे एक फॉर्मूला बार आ चुका है। यहाँ पे आप फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं। जिस तरह से आप कैल्क में फॉर्मूला लगा के आप कैलकुलेशन करते हैं, उसी तरह से आप राइटर में भी फॉर्मूला बार इनेबल करके आप यहाँ पे कैलकुलेशन कर सकते हैं। और फॉर्मूला बार इनेबल करने की शॉर्टकट की है F2। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ट्रू। और अगला क्वेश्चन है, टास्क बार को डेस्कटॉप पर कहां सेट किया जा सकता है? राइट, लेफ्ट, बॉटम या फिर ऊपर के सभी। तो जो टास्क बार होता है नॉर्मली हमेशा सबसे नीचे एक पट्टी दी रहती है। जो आप डेस्कटॉप देखते हैं तो वहाँ पे नीचे की एक पट्टी होती है जहाँ पे सर्च बार रहता है और यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस आपको दिखाई पड़ेंगे। ये होता है हमारा टास्क बार। इसको आप राइट में शिफ्ट कर सकते हैं या लेफ्ट में आप सेट कर सकते हैं या फिर आप बॉटम में सेट कर सकते हैं, जो कि बॉटम में बाय डिफॉल्ट सेट रहता है। इसको आप सेंटर में सेट नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ऊपर के सभी। और अगला क्वेश्चन है, निम्न में आकार में सबसे बड़ा कंप्यूटर कौन सा है? मिनी, माइक्रो, डेस्कटॉप या फिर लैपटॉप?
तो साइज के बेसिस पे कंप्यूटर्स को मिनी, माइक्रो, मेन फ्रेम और सुपर कंप्यूटर्स में डिवाइड किया गया है। अगर हम माइक्रो कंप्यूटर की बात करें तो डेस्कटॉप, लैपटॉप ये माइक्रो कंप्यूटर की कैटेगरी में आते हैं और माइक्रो कंप्यूटर साइज में सबसे छोटा कंप्यूटर होता है, जबकि मिनी कंप्यूटर साइज में माइक्रो कंप्यूटर से बड़ा होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मिनी कंप्यूटर निम्नलिखित में से सबसे बड़ा कंप्यूटर है। और अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस कैल्क में कंट्रोल प्लस होम का उपयोग क्या है? तो अगर आप लिब्रे ऑफिस राइटर यहाँ पे इस्तेमाल कर रहे हैं और आप किसी भी सेल में, जैसे आप यहाँ पे कंट्रोल होम प्रेस करते हैं, आप सबसे पहली सेल में चले जाएंगे, मींस ए वन सेल हमारी सबसे पहली सेल होती है। यहाँ पे जाने के लिए control plus home shortcut key का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सीट की पहली सेल पर जाने के लिए control plus home shortcut key का इस्तेमाल करते हैं। और लिब्रे ऑफिस कैल्क से कई सारे और भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जैसे पूछा जाता है लिब्रे ऑफिस कैल्क में टोटल नंबर ऑफ कॉलम्स कितने होते हैं, तो ये होते हैं 1024, मींस 1024 टोटल नंबर ऑफ कॉलम्स होते हैं। और अगर आप रो की बात करें तो यहाँ पे देखिए टोटल नंबर ऑफ रो की बात करें तो यहाँ पे 1048576 टोटल नंबर ऑफ रो होते हैं। और इसी तरह से अगर हम लास्ट कॉलम नेम की बात करें तो ये होता है ए एम जे, यहाँ पे आप देख सकते हैं A M J last column name होता है। तो यहाँ से कई सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो कि बेसिक हैं, अक्सर ट्रिपल सी एग्जाम में आते हैं। और अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस कैल्क में सेल को संपादित करने की शॉर्टकट की क्या है? मींस सेल को अगर आप एडिट मोड में करना चाहते हैं तो उसकी शॉर्टकट की क्या होगी? जल्दी से बताएं इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। Control plus F two, F two या फिर शिफ्ट प्लस एफ टू या फिर ऑल्ट प्लस एफ टू। तो डेली शाम को 8 बजे आप हमारे साथ इस ऑनलाइन टेस्ट में जुड़ सकते हैं, जिनका भी एग्जाम नवंबर या दिसंबर में होने वाला है। आप सभी हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके triple C new syllabus complete course नाम की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए, वहां से आप सिलेबस कंप्लीट कीजिए और इसके साथ साथ आप प्रैक्टिस करते रहिए। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B F two. Shortcut key का इस्तेमाल किया जाता है सेल को एडिट मोड में इनेबल करने के लिए। और अगला क्वेश्चन है, लिब्रे ऑफिस कैल्क में हाइपर लिंक डालने के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? तो अगर आप लिब्रे ऑफिस राइटर, कैल्क, इम्प्रेस या फिर अगर हम एम एस वर्ड की बात करें तो एम एस वर्ड में भी हाइपर लिंक इंसर्ट करने की सेम शॉर्टकट की होती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कंट्रोल प्लस के, जिसका इस्तेमाल आप LibreOffice Writer, Calc, Impress इन तीनों में हाइपर लिंक इंसर्ट करने के लिए यूज कर सकते हैं। और अगला क्वेश्चन है, निम्न में एक्स एटी सिक्स क्या है? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पिछले महीने कई बार ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा गया है। Web browser, search engine, operating system या फिर प्रोसेसर।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी प्रोसेसर। जो 32 बिट का प्रोसेसर होता है, प्रोसेसर हमारे 32 या 64 बिट के होते हैं, जो 32 बिट का होता है उसको लिखा जाता है x86 और जो 64 बिट का होता है वो होता है x64। तो याद रखिएगा, यहां से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि x86 किस प्रकार का प्रोसेसर है, तो ये 32 बिट का होता है, जबकि 64 बिट के प्रोसेसर को x64 लिखा जाता है। तो x86 क्या है, एक प्रोसेसर का प्रकार है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी प्रोसेसर। और अगला क्वेश्चन है, डीमैट खाता खोलने की न्यूनतम उम्र क्या है? तो इससे पहले आपको पता होना चाहिए डीमैट अकाउंट क्या होता है। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेडिंग करना चाहते हैं, शेयर परचेज करना चाहते हैं, सेल करना चाहते हैं या शेयर मार्केट में आप पैसे लगाना चाहते हैं, तो उसके लिए आपके पास एक डीमैट अकाउंट होना चाहिए। और डीमैट अकाउंट को ओपन करने की न्यूनतम एज होती है 18 ईयर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 18। और अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा रोटेट और फ्लिप विकल्प लिब्रे ऑफिस राइटर में उपलब्ध नहीं है? ये सभी क्वेश्चन सितंबर और अक्टूबर ट्रिपल एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। इस सीरीज में जितने भी क्वेश्चंस हम डिस्कस करने वाले हैं सभी के सभी क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो कि सितंबर और अक्टूबर ट्रिपल एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो इस क्वेश्चन को भी हम प्रैक्टिकल के साथ देखेंगे। यहाँ पे हम सबसे पहले राइटर ओपन कर लेते हैं और राइटर में हम कोई एक इमेज इंसर्ट करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले फॉर्मूला बार को हम डिसेबल करते हैं क्योंकि ये इनेबल हो चुका है, इसको हमने डिसेबल कर दिया। अब हम यहाँ पे कहीं भी जाएंगे और एक इमेज इंसर्ट कर लेंगे। तो इमेज इंसर्ट करने के लिए आपको जाना है इंसर्ट मेन्यू के अंदर, यहाँ पे इमेज एक ऑप्शन मिलेगा और यहाँ से हमें कोई भी एक इमेज इंसर्ट कर देंगे। जैसे कि हम इस इमेज को इंसर्ट कर लेते हैं। पिछले कुछ दिनों से हमारे चैनल पे जीके की भी क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं, तो अगर आप जीके की तैयारी करना चाहते हैं तो डेली शाम को सात बजे जीके की क्लास भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये हमने इमेज यहाँ पे इंसर्ट कर दी, इसको हम थोड़ा सा साइज इसका छोटा कर लेते हैं। ये हो गई इमेज। अब इसे आप फ्लिप करना चाहते हैं, रोटेट करना चाहते हैं, तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है फ्लिप का। आप चाहें तो इसको वर्टिकल फ्लिप कर सकते हैं या फिर आप हॉरिजॉन्टल फ्लिप कर सकते हैं। और रोटेट के लिए जाएंगे तो यहाँ पे देखिए 90 डिग्री का एक ऑप्शन दिया गया और इसी तरह से यहाँ पे आप 90 डिग्री राइट या लेफ्ट में रोटेट कर सकते हैं। तो अगर हम इस क्वेश्चन के राइट आंसर की बात करें, देखिए यहाँ पे फ्लिप वर्टिकली, फ्लिप हॉरिजॉन्टली दोनों ऑप्शन सही हैं। रोटेट 90 डिग्री लेफ्ट ये भी ऑप्शन सही है, जबकि रोटेट 180 डिग्री लेफ्ट ये ऑप्शन यहाँ पे गलत है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। यहाँ पे लिखा गया था लिब्रे ऑफिस राइटर में उपलब्ध नहीं है, तो ये ऑप्शन रोटेट या फ्लिप करने के लिए उपलब्ध नहीं है।
अगला क्वेश्चन है, एनआरआई डिजी लॉकर में विदेशी मोबाइल नंबर का उपयोग कर साइन अप कर सकते हैं। जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। ये भी क्वेश्चन काफी पॉपुलर है, कई बार ट्रिपल सी एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो डिजी लॉकर एक क्लाउड प्लेटफॉर्म है जहां पे आप वन जीबी तक के अपने डॉक्यूमेंट्स को स्टोर कर सकते हैं। गवर्नमेंट की तरफ से ये आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किया जाता है। इसमें अगर आप रजिस्टर करना चाहते हैं तो आपको अपना मोबाइल नंबर इस्तेमाल करना होगा, जो कि इंडियन मोबाइल नंबर होना चाहिए। अगर आप कहीं बाहर रहते हैं या इंडिया से बाहर रहते हैं, आप एक एनआरआई हैं और अगर आपके पास एक इंडियन मोबाइल नंबर नहीं है तो आप डिजी लॉकर का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। मीन्स इसमें एक मैंडेटरी ऑप्शन है कि आपके पास जो रजिस्ट्रेशन के लिए मोबाइल नंबर होना चाहिए वो सिर्फ इंडिया का ही मोबाइल नंबर एक्सेप्टेड है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फॉल्स। एनआरआई विदेशी मोबाइल नंबर का उपयोग कर डिजी लॉकर में साइन अप नहीं कर सकते। तो ये था आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन। उम्मीद करते हैं इससे काफी कुछ नया सीखने को मिला होगा। तो प्लीज हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो अब आइए देखते हैं आज के क्वेश्चंस और इन सभी क्वेश्चंस के राइट आंसर क्या है आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। और इन क्वेश्चंस के राइट आंसर क्या है अगली क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो अगला टेस्ट देखना बिल्कुल मत भूलिए। डेली शाम को आठ बजे हमारे साथ इस ऑनलाइन टेस्ट में जुड़ सकते हैं। तो आज का सबसे पहला क्वेश्चन है, सिफर टेक्स्ट में बदलने की प्रक्रिया क्या कहलाती है। और अगला क्वेश्चन है, एम I M E का पूर्ण रूप क्या है। और अगला क्वेश्चन है, लैन की सीमा रेंज क्या होती है। और अगला क्वेश्चन है, कैल्क में कॉलम की अधिकतम ऊंचाई क्या है। और अगला क्वेश्चन है, सीलिंग एक फंक्शन है जो कि काफी पॉपुलर है, पिछले महीने हर एक शिफ्ट में इससे रिलेटेड एक से दो क्वेश्चंस हर बार पूछे गए हैं, तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगली क्लास में हम प्रैक्टिकल के साथ बताएंगे सीलिंग फंक्शन किस तरह से कैलकुलेट करता है और किस तरह से इसका रिजल्ट आता है। तो आपको इन सभी क्वेश्चंस के राइट आंसर क्या है कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है और अगली क्लास में इन सभी क्वेश्चंस के राइट आंसर हम बताने वाले हैं। तो उम्मीद करते हैं आप सभी लोग इन क्वेश्चंस के राइट आंसर क्या है कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करेंगे। तो ये कुछ ई बुक्स हैं जो कि हमारी वेबसाइट gyanxp डॉट कॉम पे अवेलेबल हैं। आप चाहें तो यहाँ से इन ई बुक्स को ले सकते हैं। इनका फीडबैक पिछले कुछ महीनों से कंटिन्यू बहुत अच्छा जा रहा है, काफ़ी अच्छा फीडबैक आया है। अगर आप हमारी कम्युनिटी टैब में जाएंगे तो हमने जिन लोगों ने इन बुक्स को परचेज किया था उनसे फीडबैक मांगा था तो काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला है। Seventy to eighty percent same to same questions triple C exam में इन बुक से पूछे गए हैं। तो ये ई बुक है जिसमें आपको पूरा सिलेबस मिल जाएगा, कंप्लीट न्यू सिलेबस मिलेगा जो कि हिंदी में है, और एक से दो दिन में आपको इंग्लिश में भी ये कंप्लीट सिलेबस की ई बुक मिलने वाली है। तो आप हमारी वेबसाइट पे रेगुलर बेसिस पे विजिट करते रहिए। जल्दी ये ई बुक लॉन्च होने वाली है, जैसे लॉन्च होती है हम अपने वीडियोस में बताने वाले हैं। और यहाँ पे एक और ई बुक हमने लॉन्च की जिसमें आपको 800 प्लस क्वेश्चंस मिलने वाले हैं। सभी क्वेश्चंस हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में है और इसमें चैप्टर बेस्ड क्वेश्चंस मिलेंगे। चैप्टर वाइज क्वेश्चंस हमने इस ई बुक के अंदर रखे हैं। प्लस यहाँ पे जो मास्टर प्रैक्टिस सेट है इसमें आपको टोटल 1000 क्वेश्चंस मिलेंगे। सभी क्वेश्चंस हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में है। तो अगर आप इन ई बुक्स को लेना चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट gyanxp डॉट कॉम पे विजिट कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इन सभी ई बुक्स का लिंक दिया गया, आप चाहें तो यहाँ से भी ले सकते हैं।
तो उम्मीद करते हैं आज के इस क्लास से काफ़ी कुछ नया सीखने को मिला होगा। तो प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और इसी तरह के क्वेश्चन के साथ प्रैक्टिस करने के लिए आप हमारी वेबसाइट gyanxp डॉट कॉम पे विजिट कर सकते हैं। साथ में आप हमें चाहे तो इंस्टा, फेसबुक या फिर व्हाट्सएप पे फॉलो कर सकते हैं। सभी के डिटेल स्क्रीन पे आप नोट डाउन कीजिए, यहाँ पे हमें फॉलो कर लीजिए, क्योंकि जब भी कोई ट्रिपल सी एग्जाम या अदर एग्जाम से रिलेटेड कोई भी अपडेट होता है तो हम यहाँ पे वो अपडेट पोस्ट करते रहते हैं। तो आज के इस क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं अगले क्लास में शाम को ठीक आठ बजे। तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you for watching.